मॉर्निंग फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। तो मॉर्निंग का टाइम है इस समय और देख सकते हैं नहा कर पूजा वगैरह हमारा हो चुका है। तो बस अभी अभी चाय यहाँ पर चढ़ाए हुए हैं और पी लेते हैं चाय क्योंकि ठंड का मौसम है और पूजा पाठ तो हो ही चुका है। तो बस फटाफट से पहले चाय पी लेते हैं और इसके बाद से तब लगेंगे जो भी है मॉर्निंग का खाना पीने नाश्ता वगैरह का तैयारी होगा। तो बस आप लोग भी वीडियो पे बने रहिएगा फ्रेंड्स और वीडियो को फॉलो जरूर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक देकर फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। धूप काफ़ी अच्छे से आ चुका है, देख सकते हैं। तो अभी चल रहे हैं उसी छत के ऊपर चाय वगैरह पीने के लिए। तो आप लोग भी वीडियो पे बने रहिएगा क्योंकि वहाँ पर चलेंगे थोड़ा सा धूप भी लग जाएगा। अभी मॉर्निंग से काम में ही लगे हैं, नहा
नहाने के बाद ठंड भी लगता है फ्रेंड्स। तो बस वही धूप सेकने के बाद तुरंत से दोपहर का लंच भी बना लिए थे। और यहाँ देख सकते हैं छोटा छोटा सा धनिया निकला हुआ है। तो फिर हमने कहा घर का जो धनिया का चटनी होता है उसका स्वाद ही अलग होता है। तो बस वही थोड़ा थोड़ा सा धनिया इसमें से निकाल रहे हैं चटनी के लिए, क्योंकि आज मेरा घर का जो धनिया होता है उसका चटनी खाने का मन था। तो फिर यहाँ इतना धनिया निकला हुआ है, बस आ गए हैं सिलबट्टे पे। और सिलबट्टा भी हम छत के ऊपर ही चढ़ा दिए हैं क्योंकि यहाँ एक जगह पड़ा रहेगा अपना और नीचे क्या रहता है कि फिर कभी नीचे उसको खड़ा करना पड़ता है सिलबट्टे को, फिर कभी उसको पीसना होता है, तो फिर ऐसे तैसे पे। और यहाँ रहेगा तो एक जगह आराम से पड़ा रहेगा, कोई किसी का भी आना जाना भी नहीं रहेगा। और यहाँ देख सकते हैं हमारा चटनी भी तैयार हो रहा है क्योंकि दोपहर का लंच का टाइम भी हो चुका है और साढ़े ग्यारह बारह बजे तक दोपहर का लंच होता है, क्योंकि मॉर्निंग में कुछ ना कुछ नाश्ता वगैरह बच्चे लोग कर लेते हैं। और वहाँ नाश्ता करने के बाद तो फिर ये जो पौधा है दो तीन दिन से रखा हुआ है, तो हमने कहा बस इसको भी लगा देते हैं पीछे, क्योंकि एक पेड़ अमरूद का है और एक सो प्लांट है, तो फिर उसको भी कौन सा पेड़ है मुझे नहीं पता है, पर सो प्लांट बोल रहा था जो पौधा वाला है। तो बस उसको हम अमरूद यहाँ लगा दिए हैं क्योंकि ये तो कभी ना कभी हट ही जाएगा, तो फिर वहाँ पर छाया वगैरह भी अच्छे से रहेगा जब अगर हमारा अमरूद का पेड़ तैयार होगा। और उसके बाद से बस फटाफट से यहाँ पर देख सकते हैं हमने थोड़ा सा वाइट सीमेंट को घोल लिया है क्योंकि ये जो कोने पे दीवार दिख रहा है यहाँ पर जैसे थोड़ा क्रैक सा हो गया था तो इसका पुताई करने। और उतने में एक कस्टमर भी आ गई थी थ्रेडिंग बनवाने के लिए, तो बस मैंने कहा टाइम नहीं है, अभी मैं लिपाई पुताई के काम में लगी हूँ और आप चले जाइए मार्केट में। तो बस एक गांव में हमारा एक छोटा सा पार्लर रहता था कभी, लेकिन इस टाइम पे बंद है, पर जो हमारे डेली के कस्टमर हैं आते जाते रहते हैं। अब जैसे थ्रेडिंग का काम हो गया और किसी भी चीज़ का उनको अगर करवाना होता है तो फिर यहीं आते हैं। तो फिर टाइम नहीं था इसलिए हमने उनको वापस भी कर दिया। इधर मैं अपना लिपाई पुताई का काम लेकर बैठ गई हूँ और उसमें लगती तो फिर मेरा तब तक कोई आ जाता, बच्चे लोग आ जाते हैं तो फिर इधर उधर इसको ख़राब भी कर देते हैं। तो बस मैंने कहा कि उनको वापस कर देते हैं। और उनको वापस करने के बाद तो दीवार कोने का जो था सीमेंट वाला वो तो हो चुका है, क्योंकि उस सूखने के बाद वो कलर दिखेगा अच्छे से, अभी अच्छे से नहीं दिख रहा है। और यहाँ नीचे नीचे का जो दीवार था ख़राब हो गया था तो उसको भी मैं पेंट करते जा रही हूँ नीचे साथ में, और एक बॉर्डर जैसा बनाते जा रही हूँ, क्योंकि आज मैं अपने आंगन का कुछ अलग तरीके से लिपाई करना चाहती हूँ। जो हमारा बरामदा है, बरामदा और आंगन हमारा एकदम सटा हुआ है और आंगन में एक साइड हमने अपना किचन भी बनाया है। तो पूरा ये जो किचन को लेते हुए यहाँ से पूरा मैं अच्छे से अपना जो भी मुझे लिपाई पुताई का काम करना है तो मैं करने में लग गई हूँ और कुछ अलग तरीके से ही यहाँ का लिपाई पुताई करूँगी। तो वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक देकर फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को दबाकर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिले। तो यहाँ इतना जैसे उसको पेंट करने के बाद इतना हमारा बच गया था पेंट, तो हमने कहा बस कुछ अलग से लिपाई भी हमारा दिखेगा और फिर पेंट भी हमारा काम में आ जाएगा जो वाइट सीमेंट है। और अक्सर हम वाइट सीमेंट से ही जो भी हमें लिपाई पुताई का काम होता है, बॉर्डर वगैरह बनाना होता है, तो वाइट सीमेंट का क्या होता है काफ़ी समय तक इसका लिपाई भी चलता है। तो बस इसी को मैं रखती हूँ और ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है, इकट्ठा ही मंगा लेते हैं। और देख सकते हैं बीच में कुछ ऐसा मैं बना रही हूँ रंगोली की तरह से, तो आप लोग वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा फ्रेंड्स, अच्छा लगेगा आप लोगों को। और यहाँ पहले मैं इसी कलर से वाइट सीमेंट से ही इसको मैं अच्छे से पुताई करूँगी और सूखने के बाद इसका कलर जो है अच्छा खिलकर दिखेगा, क्योंकि मिट्टी पे पुताई हो रहा है तो फिर थोड़ा जैसे सूखने के बाद ही कलर उभर कर आएगा। तो यहाँ इसको पहले एक ही कलर वाइट कलर में इसको कर देते हैं कलर, और इसके बाद से इसमें बनाएंगे रंगोली का शेप बनाएंगे क्योंकि आंगन में अच्छा दिखे।
तो यहाँ पर रंगोली का शेप बना लेते हैं और इसके बाद से शेप भी बन गया है और इधर हम कर देते हैं कलर भराई। तो यहाँ पर दूसरे कलर से हम कलर इसमें कर रहे थे, लेकिन वो कलर मुझे कुछ इसमें अच्छा नहीं लग रहा था, तो इसीलिए हम यहाँ गोबर और लाल मिट्टी से ही इसका कलर कर रहे हैं। काफ़ी खूबसूरत सा कलर दिख रहा है और सूखने के बाद और भी अच्छा लगने लगेगा, क्योंकि लाल गोबर और मिट्टी का कलर जो होता है उभर कर आता है और अच्छा लगता है। और बाकी किसी भी कलर से हमने इसमें कलर नहीं किया है। तो देख सकते हैं अभी इसका ऐसे शेप दे रहे हैं, बॉर्डर बना रहे हैं किनारे किनारे से। और आगे वीडियो में आप लोग देखते रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि आप लोगों को अच्छे से अच्छे लिपाई पुताई के ब्लॉग मिल सके। तो फिर अब यहाँ जितना है दोनों साइड का हम ऐसे ऐसे करके और इसमें कर लेते हैं गोबर और लाल मिट्टी से कलर भराई। और इसका जब बॉर्डर तैयार हो जाएगा तब वो जो बीच में रंगोली बनाए हुए हैं रंगोली का शेप, तो उसको भी हम सही कर देंगे, क्योंकि आंगन में जो रंगोली का शेप होता है काफ़ी खूबसूरत सा लगता है, वो भी कच्चे घर में। तो ये हमारा जो दिख रहा है आप लोगों को फर्श, इस पे हम ईंट बिछाए हुए हैं, फिर भी लिपाई पुताई इसलिए करते हैं कि ताकि एकदम चिकना सा रहे, झाड़ू लगाते टाइम पे हमको बिल्कुल भी जैसे कचरा इसमें फंसे ना कहीं, तो चिकना रहता है तो झाड़ू लगाते बनता है। और पहले क्या था, जब शुरू शुरू में ईंट बिछाए हुए थे तो बिल्कुल भी झाड़ू लगाते नहीं बनता था, बहुत ज़्यादा टाइम लगता था यहाँ झाड़ू देने में। तो फिर हमने कहा बस यहाँ लिपाई पुताई भी कर देते हैं। और ईंट इसलिए हमने बिछा दिया था पहले कि यहाँ खुला था, इसके ऊपर इस टाइम पे हम जैसे कुछ रखवा दिए हैं तो फिर थोड़ा छाया हो गया है, नहीं तो पहले खुला था तो बारिश होता था तो काफ़ी जैसे कीचड़ सा हो जाता था, तो इसीलिए यहाँ हम रखवा दिए थे पूरा ईंट जितना भी है आंगन से लेके पूरा बरामदे से लेके रास्ते तक हम ईंट फैलवा दिए थे ताकि बारिश हो तो कीचड़ अंदर रूम के अंदर तक ना आए। तो फिर बाद में हमने इसके ऊपर बरामदे जैसा इसका शेप दे दिया, इसके ऊपर रखवा दिया था सीमेंट का जो पतरा होता है, तो बस उसको रखवाने के बाद तो यहाँ छाया हो गया, पानी तो बिल्कुल भी नहीं आता है, लेकिन लिपाई पुताई करते हैं तो झाड़ू भी अच्छे से हमारा लगता है। और देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत सा लग रहा है, अभी लिपाई नहीं हुआ है फिर भी। और कैसे इसका लिपाई करेंगे आप लोगों को इसका लिपाई का ब्लॉग कल के ब्लॉग में मिलेगा, क्योंकि आज ही के ब्लॉग में अगर पूरा दिखाएंगे तो वीडियो हो जाएगा काफ़ी लेंथी। तो बस इसीलिए हमने कहा कि इसका जो रंगोली का शेप है उसको बना देते हैं और वीडियो को अपलोड कर देते हैं। इसके बाद से कल के ब्लॉग में दिखाएंगे आप लोगों को।
क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि हमारा ब्लॉग काफ़ी लेंथी हो और आप लोग भी बोर हों देखने में, और हमारा ब्लॉग टाइम पे पहुंचना भी चाहिए क्योंकि लिपाई पुताई में तो काफ़ी समय लगेगा। तो बस अभी यहाँ से इसका शेप देने के बाद तुरंत से हम अपना वीडियो भी अपलोड कर दे रहे हैं ताकि हमारा ब्लॉग जो है टाइम पे पहुंच भी पाए और बाकी का काम और भी करना है तो फिर उसको निपटाने के बाद तो यहाँ का करेंगे लिपाई पुताई। और तब तक के लिए ये जो हमने बनाया हुआ है आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आंगन में इसका आ, लुक कैसा लग रहा है और यहाँ पर कैसे करेंगे लिपाई पुताई, वो आप लोग कल के वीडियो में ज़रूर देखिएगा। सूखने के बाद इसका काफ़ी प्यारा सा इसका कलर आएगा क्योंकि जो लाल मिट्टी और गोबर का लिपाई पुताई है काफ़ी पसंद है मुझे, काफ़ी हर कलर से एक अलग कलर दिखता है इसका और इसी का लिपाई एक कच्चे घर का लुक भी देता है। तो देख सकते हैं काफ़ी प्यारा लग रहा है मुझे, तो आप लोग बताइएगा। तो आज का वीडियो यहीं तक फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अच्छे से ब्लॉग।